आउनेंगी गमार की करीदार सब्जी, इसको बनाने के लिए मैंने ले लिया है प्याज, टमाटर, मिर्ची, दुन्य पती, मसाला, जीरा और गमार. गमार को दुरो के मैंने छीन के छोटे छोटी टुपड़ों में काट लिया है. मैंने एक कराही में तेल गरम कर लिया है उसमें मैं डालूंगी जीरा, मिर्चा, प्याज और तमाटर का मैंने पेश्ट बना लिया है मैं प्याज को डालूंगी प्याज हलका फुलका पक जाए तो इसमें में डालेंगे टमाटर ग्रेवी पक रहा है लोस्तो यार काफी कम समान में एकदम चटपटी सब्जी बनके तयार हो जाती है अगर इस तरह से गमार की सब्जी बनाएंगे तो सब को पसंद आने वाली है अभी ग्रेवी को एक दम से अच्छे से पका लेंगे जब तक कि तेल उपर ना आने लगे अब इसमें में मसाले आट करूंगी इसमें मेरा ये सब्जी मसाला फल्दी पाउडर अच्छे से पक गया है मैं इसमें गमार डाल देंगे गमार को कुछ देर तक हम चलाती हुए पकाएंगे इसे हम हाई फ्रेम पे पकाएंगे फिर गैस का फ्लेम थोड़ा काम कर देंगे और अच्छी तरीके से चलाके कुछ देर के लिए ढख देंगे लबक दो मिनट हो गया है अब मैं चेक करूंगी बैस का फ्लेम एक तंप था इस दिए सब्ची एकदम से स्वाफ हो गई है देवी में मिल गई इन सब्ची अब इसमें पाने डाल देंगी स्वाफ के हिसाब से नमक दने पती ते सब्ची बलने लगा है हाई फ्रेम के लगभग दो मिनट पकाएंगे यह देखिए एक दम अच्छे से हमारी सब्जी बन के त्यार हो गई है वर्खली में एक दम से तरी एड़ हो गई है इसे रोटी चावल पूरी किसी भी खाने के साथ आप खा सकते हैं दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब किजिए थैंगे